पंद्रह दिनों की लंबी छुट्टी के बाद आज सूर्य देवता के दर्शन हुए हैं। तो सोचा क्यों ना अपने इन छोटे छोटे पौधों को भी नहला धुला करके सूर्य देवता की रोशनी में बिठाया जाए। बहुत गंदे हो गए हैं ये, इनको भी नहलाना बहुत ज़रूरी था। तो एक ही जगह इकट्ठे करके इन्हें मैंने बकेट में पानी डालकर अच्छे से नहला दिया है। हाँ, इनमें पानी नहीं जाने दिया क्योंकि विंटर का मौसम है और अभी इनमें बहुत ज़्यादा वाटरिंग भी नहीं कर सकते हैं। तो बाल्टी में पानी भरकर मैंने इन्हें उल्टा करके और मग्गे से अच्छे से सारे प्लांट्स को नहला दिया है। खूब मिट्टी से भरे हुए थे ये और सूरज की रोशनी में इनको खूब देर तक अच्छे से सनबाथ होने दिया है। ये जो छोटे-छोटे गमले होते हैं ना, ये मुझे बहुत पसंद है। बड़े गमलों जो होते हैं ना, उनमें प्लांट सेट होने में टाइम लगता है, लेकिन ये जो छोटू-छोटू से गमले होते हैं ना, इनमें जो भी प्लांट लगाओ ना, बहुत ही जल्दी, ईज़िली और अच्छे से ग्रो होता है। आप देख सकते हो ये पेंट वाले जो वन लीटर वाले डिब्बे होते हैं ना, ये वही डिब्बे हैं जिनको मैंने कलर करके और अच्छे से डेकोरेट करके प्लांट लगाए हुए हैं। आप ये कह सकते हो छोटा पैकेट बड़ा धमाका। छोटे हैं लेकिन प्लांट इनमें बहुत अच्छे से ग्रो हुए हुए हैं। आप snake plant भी देख सकते हो कितनी अच्छी इनमें ग्रोथ हुई हुई है। और ये ड्रेसिना का पौधा, ये भी बहुत अच्छा इसमें ग्रो हुआ हुआ है। मैंने इसमें एक प्लांट लगाया था और ये इतना बड़ा भी हो गया है और मल्टीप्लाई हो गया है। और अब आप देख सकते हैं इसमें दो ड्रेसिना के प्लांट हैं। जो वाटर बॉटल होती है ना, उनमें भी प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। आप पेंट नहीं करना चाहते, सिंपली वाटर बॉटल को कट करें और उसमें प्लांट लगाएं, बहुत बढ़िया प्लांट चलते हैं। प्लांट लगाने के लिए ना पोट मैटर नहीं करता, बहुत छोटे-छोटे पोट में भी कई बार बहुत अच्छे से प्लांट ग्रो होता है। अब इस दिए को ही देख लीजिए, दिए में भी प्लांट कितना अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है। और ऐसे ही मैंने जो कोकोनट का खोल होता है ना, ऊपर का बाहर का, उसमें भी ये प्लांट लगा रखा है। बहुत बड़ा हो गया है प्लांट, इतना बड़ा हो गया है कि ये प्लांटर तो दिखाई ही नहीं दे रहा है। तो छोटे जो प्लांटर होते हैं ना, उसमें भी प्लांट्स बहुत अच्छी तरह से ग्रो करते हैं। कई बार बड़े प्लांटर में प्लांट उतना अच्छे से ग्रो नहीं कर पाता है। प्लांट्स की लीव्स जो हैं वो बहुत ही गंदी हुई हुई हैं, तो मैं ये स्प्रे बोतल से ही इन सारी लीव्स को क्लीन कर रही हूँ। विंटर का मौसम है, बहुत ज़्यादा पानी डाल करके भी प्लांट्स को हम क्लीन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मेरे घर के बिल्कुल सामने कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो ये एक दो दिन में ही गंदे हो जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा पानी डाल करके हम इन्हें डेली क्लीन नहीं कर सकते हैं। बस इस तरह से स्प्रे से मैं इनको क्लीन कर देती हूँ, तो थोड़ा मेरे को हरे भरे दिखते हैं और ये प्लांटर भी क्लीन हो जाते हैं।
काफ़ी जो snake plant है वो येलो येलो हो गया है ठंड के कारण। तो इस तरह जब कोई भी प्लांट में आपको लीव्स जो हैं वो येलो कलर की दिखती हैं ना, तो उन्हें आप साथ की साथ ही कट कर दिया करें। नहीं तो क्या होता है, ऊपर का जब टॉप का हिस्सा किसी लीफ का ख़राब हो जाता है तो जब दूसरी लीव्स उसको टच करती हैं ना, तो फिर वो एक एक करके सारी ही लीव्स येलो हो जाती हैं। तो आप जब भी आपको इस तरह से टिप येलो दिखे उन्हें कट कर दें। इतने अच्छे से प्लांट्स चल रहे हैं कि आप देख सकते हैं कि इन्होंने कंटेनर को भी तोड़ दिया है और वहाँ से बिल्कुल बाहर निकलने को तैयार हैं। और इस Aloevera में तो ऊपर ये इसके सीड्स भी ग्रो हो रहे हैं। आप देखें ये बीच में बिल्कुल इसके ये सीड हैं Aloevera के। और ये मैंने फर्स्ट टाइम इस तरह से Aloevera में सीड देखे हैं, इससे पहले मैंने कभी इस तरह से Aloevera में सीड नहीं देखे। Aloevera में भी flowering होती है, ऐसा मैंने सुना है। अगर आप में से किसी को इसके बारे में पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस छोटे से planter में snake plant भी आप देखें कितना अच्छे से ग्रो हुआ हुआ है। ये planter भी टूट रहा है, इसमें से भी प्लांट बाहर निकलने को तैयार है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। इसमें ऊपर से यहाँ से मैं ढक्कन को खोलती हूँ और यहाँ से वाटरिंग करके इसे फिर से क्लोज़ कर देती हूँ। आगे तो मुझे वहाँ पानी डालने की भी जगह दिखाई नहीं देती है। winter में जब हम प्लांट्स के ऊपर इस तरह से वाटर स्प्रे करके लीव्स को क्लीन करते हैं तो जो पानी की ड्रॉप्स हैं अगर वो लीव्स के ऊपर ज़्यादा देर तक रहती हैं तो लीव्स सड़ने लगती हैं। इसलिए आप स्प्रे के बाद अच्छी तरह से इसे झटक करके पानी की जो ड्रॉप्स इसके ऊपर हैं उन्हें निकाल दें, तो प्लांट्स जो है वो सेफ रहता है, हेल्दी रहता है। और यहाँ ये जितने भी planter पड़े हैं इन सब पर मैंने अपनी पुराने जो लोअर हैं उनको कट करके इनके ऊपर चढ़ा दिया है। इससे क्या है ना कि आपको पेंट करने की भी ज़रूरत नहीं है, बिना पेंट किए ही ये planter बहुत सुंदर लग रहे हैं। घर में आपकी जो भी पुरानी लेगिंग या लोअर जिनका कि कपड़ा स्ट्रेचेबल हो, आप उन्हें कट करके आप अलग-अलग साइज़ की जो भी आपकी कटिंग्स होंगी उनको अलग-अलग साइज़ के planter पर इसे चढ़ा सकते हैं। मिट्टी के जो planter होते हैं उनमें पोर्स होते हैं, इसलिए उन पर आप इस तरह से कपड़े की कवरिंग ना करें। सिर्फ प्लास्टिक के जो कंटेनर होते हैं उन पर ही इस तरह से कवर चढ़ाएँ। इससे बहुत ज़्यादा सर्दी और बहुत ज़्यादा गर्मी में भी प्लांट जो है वो सेफ रहता है। ऐसे ही मैंने ये दो बड़े कंटेनर तैयार किए हैं। ये मेरी बकेट है जो टूट गई थी और इसी तरह ये पेंट की बकेट है, इन पर भी मैंने ये अपने कपड़े का जो कवर है वो चढ़ा दिया है। और बहुत इजी रहता है, जब भी आपको गंदा दिखे आप इसे निकाल करके वॉश भी कर सकते हैं।
बिना किसी मेहनत के बहुत ही इजी diy है ये। देखने में भी ये काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। इस तरह के planter अगर मार्केट से आप ख़रीदते हैं तो बहुत कॉस्टली मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो के साथ। Till then bye bye.